नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग मार्केट की बात करेंगे। निफ्टी फिफ्टी में आज हम लोग को बहुत ही बड़ा फॉल देखने को मिलता है। करीब 300 पॉइंट से ऊपर का हम लोग को फॉल देखने को मिलता है निफ्टी फिफ्टी की अगर बात करें तो। और मार्केट करीब 15,348 के लेवल्स पे बंद होता है। तो आज बहुत ही बड़ा रेड कैंडल हम लोग को बनते हुए दिखा है। और कल ही परसों का हम लोग न्यूज़ देखे थे, यूएस फेड रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट को हाइक किया था, उसके कारण ग्लोबल मार्केट में भी वीकनेस देखने को मिल रहा है, अमेरिकन मार्केट में भी गिरावट हुआ और उसी का असर इंडियन मार्केट पर भी आज हम लोग को पड़ते हुए दिखता है। इन्फ्लेशन अपने ऑल टाइम हाई पे था यूएस में, करीब 40 इयर्स का सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन अभी देखने को मिल रहा है। और इंडिया में भी इन्फ्लेशन बहुत ही ज़्यादा हाई हो चुका है दोस्तों, और 15% से अब रिटेल में हम लोग को इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है। इसका असर हम लोग को मार्केट पे होते हुए दिख रहा है, कंपनी के ग्रोथ में थोड़ा प्रॉब्लम नियर टर्म में देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले हम लोग अपने मेथड को डिस्कस करेंगे। एक ट्वेंटी का मूविंग एवरेज यूज़ करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज को यूज़ करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी यूज़ करते हैं जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तीनों इंडिकेटर हम लोग जीरोधा के अपने चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे लगाते हैं। और हम लोग बाई करना कब पसंद करते हैं दोस्तों, जब फर्स्ट एंट्री हम लोग लेंगे जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चलेगा और नीचे आता है तो और भी अपना क्वांटिटी को इंक्रीज करते हैं। पहले भी हम लोग बात किए थे वीडियोस में कि यहाँ पे 15,800 के लेवल पे सपोर्ट है, तो इस लेवल पे अगर बाई करना था तो कर सकते थे। उसके बाद भी हमारा एनालिसिस गलत साबित होता है और प्राइस और भी नीचे आते हुए दिख रहा है। तो हम लोग वेट करने के लिए बोले थे तीसरा लेवल पे, यहाँ पे अगर बढ़िया सा ग्रीन कैंडल बनता तब हम लोग बाई करते एक दो परसेंट का, लेकिन नीचे की तरफ बनते हुए दिखा है तो इस जगह पे हम लोग को बाई नहीं करना चाहिए था। इन दोनों लोकेशन पे बाई करके फंसे हुए हैं और ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं, तो डरने वाली बात नहीं है। अगर निफ्टी बीस ई टी एफ की बात करें तो बहुत ही क्वालिटी ई टी एफ है, डरने वाली कोई बात नहीं है। जितना नीचे आएगा और भी जहां सपोर्ट लेगा और भी एवरेज कीजिएगा। तो इस लेवल पे 15,300 के लेवल पे अगर सपोर्ट लेता है तब हम लोग बाई करेंगे, नहीं तो नेक्स्ट पिवट करीब 15,087 के लेवल पे आप लोग को देखने को मिलेगा। कल के वीडियो में भी बात किए थे। और इसका भी ब्रेकडाउन हम लोग को नीचे की तरफ देखने को मिलता है तो बड़ा फॉल निफ्टी फिफ्टी में हो सकता है और करीब 13,690 तक भी निफ्टी फिफ्टी नियर टर्म में जा सकता है। तो ज़्यादा हम लोग को डरना नहीं है, बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो अगर वीकली चार्ट की भी बात करते हैं तो 18,400 का लेवल को टच करता है और फिर 18,000 के लेवल पे फिर से हम लोग को गिरावट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं दोस्तों प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से भी बहुत ही ऊपर चल रहा था। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग बात करते हैं कुछ प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए। मान लीजिए 10 स्टॉक है तो 3-4 स्टॉक इस लेवल पे जरूर से प्रॉफिट आपको बुक करना चाहिए था। उसके बाद हम लोग को बहुत ही बड़ा फॉल देखने को निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिल रहा है और लोअर हाइज हम लोग को बनते हुए दिख रहा है जो कि बेयरिश पैटर्न है और ट्रेंड भी हम लोग को डाउनवर्ड का लग रहा है क्योंकि 20 का मूविंग एवरेज नीचे की तरफ इंक्लाइंड है वीकली चार्ट की भी अगर बात करें तो।
अगर वीकली चार्ट पे पिवट सपोर्ट की हम लोग बात करते हैं तो 14,432 के लेवल्स पे वीकली पिवट सपोर्ट है, तो इस लेवल पे भी आता है, कुछ सपोर्ट लेगा तब हम लोग बाई करेंगे। लेकिन हम लोग डेली चार्ट पे एंट्री खोजते हैं और वीकली चार्ट पे हम लोग कुछ प्रॉफिट बुकिंग का सोचते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी में फ़िलहाल हम लोग को वेट करना है। निफ्टी बीस ई में अभी कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है, ऐसा नहीं कि बड़ा फॉल हुआ है तो हम लोग बाई करेंगे। और अमेरिकन मार्केट में भी लगातार गिरावट का दौर जारी है। डाउ जोन्स में भी हम लोग को लगातार गिरावट होते हुए दिख रहा है। पिछले पाँच दिन में ही minus six point five eight percent का बड़ा फॉल हम लोग को देखने को मिल रहा है। लगातार गिरावट होने का रीज़न है यूएस फेड रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट हाइक किया है, जिसके कारण मार्केट पे थोड़ा पॉजिटिव सेंटीमेंट नहीं है, उसके कारण हम लोग को बड़ा गिरावट देखने को मिल रहा है। और अगला स्टॉक की बात करेंगे, एक शानदार डेट फ्री स्टॉक CAMS के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। म्यूचुअल फंड ट्रांसफर एजेंसी का काम करता है और लिस्टिंग के बाद से ही बहुत ही अच्छा रिटर्न हम लोग को निकाल करके CAMSshare ने दिया था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चला था, तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग बात भी करते हैं, कुछ अगर प्रॉफिट बुक करना है तो कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग को बड़ा फॉल CAMSshare में होते हुए दिखता है। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में बहुत ही दिनों तक कंसोलिडेट किया, उसके बाद नीचे की तरफ हम लोग को ब्रेकडाउन देखने को मिलता है और बड़ा फॉल होते हुए CAMSshare में दिख रहा है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज की मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था दोस्तों। तो CAMSshare को इस लेवल पे हम लोग बाई करने के लिए बोले थे दोस्तों। एक बढ़िया सा ग्रीन कैंडल था, उसी कैंडल में हम लोग CAMSshare को एकुमुलेट करने के लिए बोले थे। इस लेवल पे भी अगर बाई किए होंगे तो यहाँ पे कुछ एवरेज करने का समय था CAMSshare में करीब 2078 के लेवल्स पे। तो अभी हम लोग को फिलहाल वेट करना है क्योंकि यहाँ पे फिर से रेजिस्टेंस कैंप में देखने को मिला है और पहले भी दो तीन बार यहाँ पे रेजिस्टेंस था, उसी रेजिस्टेंस को CAMSshare तोड़ नहीं पाता है ऊपर की तरफ। तो फिलहाल CAMSshare में वेट करना है दोस्तों, क्योंकि इस लेवल पे हम लोग को बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। करीब 2530 के लेवल्स पे बार बार रेजिस्टेंस कैंप दे रहा है और यहाँ इस लेवल को CAMSshare ब्रेक नहीं कर पा रहा है ऊपर की तरफ और हम लोग को वहीं से रेजिस्टेंस लेकर फिर से प्राइस नीचे आते हुए दिख रहा है। तो नेक्स्ट बाइंग हम लोग CAMSshare में करेंगे दोस्तों 2078 के लेवल्स पे, क्योंकि हम लोग को पिछले दो तीन दिनों से एक बड़ा सा रेड कैंडल बनते हुए दिख रहा है। तो लगातार ट्रेंड डाउनवर्ड का है और नीचे सपोर्ट करीब 2078 के लेवल्स पे है। तो हम लोग 2078 के लेवल्स पे फिर से एक्युमुलेट करेंगे। अगर पहले भी यहाँ पे बाई किए हैं तो फिर से बाई करने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऊपर के प्राइस पे अगर CAMSshare में फंसे हुए हैं तो इस लेवल पे फिर से कुछ एसआईपी मोड से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अभी फिलहाल हम लोग को एसआईपी मोड से ही इन्वेस्टमेंट करना है क्योंकि मार्केट वोलेटाइल है, ज़्यादा हम लोग को एक बार में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। और नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे दोस्तों, देश का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज Bse की हम लोग बात कर रहे हैं, जिसने बहुत ही अच्छा रिटर्न हम लोग को पिछले एक डेढ़ साल में निकाल करके दिया था। इसी क्रम में प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था। तो मान लीजिए 10 स्टॉक है तो तीन चार स्टॉक हम लोग को जरूर से प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए था Bse में। उसके बाद एफ I I D S का बड़ा सेलिंग हम लोग को देखने को मिलता है, मेनली एफ I I का बड़ा सेलिंग मार्केट में चल रहा था।
उसके बाद Bse में भी बहुत ही बड़ा फॉल होते हुए दिख रहा है और फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से नीचे भी आ चुका है। आज क्लोजिंग हम लोग को 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के नीचे दिया है। तो इस लेवल पे हम लोग बाई करने के लिए बोले थे Bse में कि अगर बढ़िया सा ग्रीन कैंडल ऊपर की तरफ क्लोजिंग देगा Bse में, क्योंकि 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में चल ही रहा है, तो पहला एंट्री लेने के लिए 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में कोई भी स्टॉक में हम लोग लेते हैं। तो यहाँ पे कोई भी ग्रीन कैंडल बढ़िया सा बनते हुए नहीं दिखा, यहाँ पे तो दिखा था, तो इस लेवल पे अगर बाई किए होंगे तो कोई बात नहीं। अब फिलहाल हम लोग को बाई नहीं करना है Bse में, और भी गिरावट होने की संभावना है। तो Bse में अगले दिन एक और बड़ा सा रेड कैंडल बनते हुए दिखता है दोस्तों, तो नेक्स्ट पिवट तक भी आ सकता है, करीब 499 के पिवट तक भी Bse में हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो इसमें अभी कोई एवरेजिंग नहीं करना है, डाउन ट्रेंड में हम लोग को एवरेजिंग नहीं करना चाहिए। मान लीजिए कोई स्टॉक या ईटीएफ डाउन ट्रेंड में है और डेली फॉल हो रहा है तो हम लोग को डेली एवरेजिंग नहीं करना चाहिए। कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं। वैसे में बहुत ही ज़्यादा निगेटिव किसी भी स्टॉक या ईटीएफ में चला जाएगा, माइनस ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट तक, और बहुत ही लंबा समय लगेगा पॉजिटिव में आने के लिए और रिटर्न निकालने के लिए। तो इसलिए डाउन ट्रेंड में ज़्यादा एवरेजिंग नहीं करना है, लोकेशंस का वेट करना है पहले 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में, और फिर नीचे का पिवट देखना है, जिस पिवट पे ज़्यादा सपोर्ट लेगा उस पिवट पे और भी अपना एवरेजिंग करना है, एसआईपी मोड से इन्वेस्टमेंट करना है। तो Bse में फिलहाल हम लोग को वेट एंड वॉच करना है। और नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र की एक दिग्गज कंपनी Dixon टेक्नोलॉजीज की अगर बात करें तो बहुत ही क्वालिटी रिटर्न Dixon टेक्नोलॉजी ने निकाल करके दिया था। एलईडी टीवी वगैरह बनाने में, मैन्युफैक्चरिंग करने में बहुत ही मार्केट लीडर है। और इसमें भी हम लोग देख सकते थे प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चल रहा था और बढ़िया कंसोलिडेशन के बाद हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न दिख रहा था। उसके बाद नीचे की तरफ ब्रेकआउट होता है और बड़ा फॉल Dixon टेक्नोलॉजीज में हम लोग को होते हुए दिखता है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है दोस्तों, और हम लोग देख सकते हैं इस लेवल पे पहले भी सपोर्ट था, तो हम लोग बाई करने के लिए Dixon में बोले थे। तो अगर इस लेवल पे बाई कर चुके हैं तो फिर उसी लेवल पे आ चुका है, तो हम लोग को फिर से तुरंत से एवरेजिंग नहीं करना है। लेकिन अगर ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं तो इस लेवल पे एवरेज आउट कर सकते हैं, लेकिन हम लोग को बड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट करना पड़ेगा और 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देता है तभी बाई करना है। लेवल्स की बात करें तो 3600 के ऊपर लेवल्स पे आप लोग बाई कीजिएगा। 3600 के नीचे लेवल पे अभी बाई करने का समय नहीं है, क्योंकि इस लेवल का ब्रेकडाउन अगर नीचे की तरफ Dixon में देखने को मिलता है तो बड़ा फॉल की आशंका है और नेक्स्ट लेवल हम लोग को देखने को मिल सकता है नियर टर्म में 2681 का भी लेवल्स आपको दिखा सकता है अगर इस लेवल को फॉल करता है Dixon नीचे की तरफ तो। तो इसमें थोड़ा वेट एंड वॉच करना है, तुरंत से हम लोग को बाई नहीं करना है। ऐसा नहीं कि बड़ा फॉल हो रहा है तो तुरंत से एवरेजिंग कर लेते हैं। तो अगर मान लीजिए इस लेवल पे आता है तो आपके पास पैसे नहीं होंगे, तो अगर ज़रूर से बाई करना है तो इस लेवल पे ही बाई करना चाहिए। तो अभी इसमें हम लोग को वेट एंड वॉच करना है, Dixon में तुरंत से बाई नहीं करना है। और अगला स्टॉक की बात करेंगे, एक शानदार डेट फ्री स्टॉक Polyplex की हम लोग बात कर रहे हैं। प्लास्टिक पैकेजिंग वगैरह में प्लास्टिक बनाता है, बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है, बहुत ही अच्छा रिटर्न भी निकाल करके पास्ट में दिया है।
इसमें भी हम लोग देख सकते हैं प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था और डबल टॉप का हम लोग को फॉर्मेशन देखने को मिलता है और बड़ा फॉल हम लोग को Polyplex में भी होते हुए दिखता है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आ चुका है, लेकिन तुरंत से हम लोग को एवरेजिंग नहीं करना है दोस्तों। अगर ऊपर के प्राइस पे भी Polyplex में फंसे हुए हैं तो थोड़ा वेट कर सकते हैं, बड़ा सा ग्रीन कैंडल का थोड़ा, तो तुरंत से हम लोग को एवरेजिंग नहीं करना है दोस्तों। इस लेवल पे हम लोग को थोड़ा बहुत सपोर्ट का वेट करना है। एक हैमर कैंडल बनेगा, उसके बाद बड़ा सा ग्रीन कैंडल बनते हुए दिखता है, तब हम लोग इस लेवल पे कुछ एवरेज करेंगे क्योंकि ट्रेंड डाउनवर्ड का है, नहीं तो हम लोग वेट कर सकते हैं। और फिर नेक्स्ट लोअर पिवट करीब 1741 का हम लोग को Polyplex में देखने को मिल सकता है। तो Polyplex में भी हम लोग को वेट एंड वॉच करना है और इसके बाद भी बड़ा फॉल होता है तो करीब 1078 का भी लेवल नियर टर्म में दिखा सकता है। तो पिवट्स पे ही बाई करना है क्योंकि ट्रेंड बहुत ही डाउनवर्ड का है, बीच में हम लोग कहीं भी बाई नहीं करेंगे। तो अभी वेट करना है नेक्स्ट पिवट का, अगर 200 डेज मूविंग के करीब में सपोर्ट लेगा तब बाई करना है, नहीं तो लोअर पिवट्स पे अच्छा बाई बनेगा Polyplex में। वहीं अगर क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें Polyplex में तो बहुत ही अच्छा हम लोग को ग्रोथ देखने को मिल रहा है। 1294 करोड़ का जहां रेवेन्यू पिछले साल हम लोग को मार्च 2021 के क्वार्टर में देखने को मिला था, वो बढ़ के हो चुका है 1886 करोड़। तो बहुत ही अच्छा जंप हम लोग को सेल्स में देखने को मिल रहा है Polyplex की अगर बात करें तो। वहीं अगर नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों तो 125 करोड़ का मार्च 2021 के क्वार्टर में हम लोग को प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखने को मिला था, जो कि बढ़ के हो चुका है 186 करोड़ मार्च 2022 के क्वार्टर की बात करें तो अच्छा इंक्रीज हम लोग को देखने को मिल रहा है नेट प्रॉफिट में और सेल्स दोनों में, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और Polyplex की अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो बहुत ही शानदार हम लोग को शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिलेगा। प्रमोटर्स के पास करीब 50.97% का बड़ा होल्डिंग है। एफ I की बात करें तो एफ I ने इस क्रम में स्टेक को बढ़ाया है पिछले क्वार्टर की तुलना में, जहां मार्केट में एफ I लगातार बिकवाली कर रहे हैं और Polyplex में लगातार खरीदारी कर रहे हैं। पहले 8.64% का होल्डिंग था, इस क्रम में हम लोग देख रहे हैं 9.29% का होते हुए हम लोग को दिख रहा है। डीआईएस की बात करें तो डीआईएस ने कुछ स्टेक कम किया, कुछ प्रॉफिट बुक किया है। 5.33% का पहले स्टेक हुआ करता था जो कि घट के हो चुका है 4.87%। तो 13% या 14% से ऊपर हम लोग को स्टेक देखने को मिला है एफ I D S का, जो कि अच्छी बात है। एक स्मॉल कैप कंपनी था, अब मिड कैप कंपनी बन चुका है। वहीं अगर पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो 34.87% का होल्डिंग पब्लिक के पास है, तो बहुत ही अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हम लोग को देखने को मिल रहा है Polyplex की अगर बात करें तो। तो बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है, इसको भी आप लोग वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। और हमारा एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप भी है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं।